Fourth edition Khelo India youth game Panchkula में होने जा रहा है 2022 का। लास्ट ईयर कोविड की वजह से यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया, तो लास्ट जो इवेंट देखने को मिला वो 2020 का था। तो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, डिटेल में सारी चीज़ें देखेंगे कि लास्ट जो Khelo India Youth Games में कौन सी स्टेट विनर रही, कितने उसके द्वारा मेडल्स जीते गए, तो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बढ़ते हैं इस टॉपिक की ओर। Khelo India Youth गेम जो है union sports sports minister Anurag Thakur ji के द्वारा यहाँ पे लॉन्च किया गया मास्कट, जिसका नाम है धकड़। तो धक्कड़ नाम का जो मॉस्कट है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इनके द्वारा भी लॉन्च किया गया ऑफिशियल लोगो एंड ऑफिशियल यहाँ पे जो है jersey of the fourth Khelo India youth games जो पंचकुला में होने जा रही है, पंचकुला हरियाणा में। और इसके द्वारा हरियाणा के द्वारा काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स यहाँ पे लगाए जा रहे हैं गेम्स को होस्ट होस्ट करने के लिए। कॉम्पिटिशन जो है ये ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा and state government of Haryana के द्वारा। एडिशन जो है इस साल का Khelo India Youth गेम का, तो 8500 एथलीट्स इसमें पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे बात करें कि रिसेंटली यहाँ पे इंक्लूड भी किया गया था लास्ट ईयर 2021 में गतका, कलारीपयट्टू, थंगटा, मलखम Khelo India Youth Games में, क्योंकि 2021 के जो गेम्स थे वो कोविड की वजह से यहाँ पे नहीं हो पाए, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं कि ओलंपिक जो थे, टोक्यो ओलंपिक, उसको भी कैंसिल किया गया था। तो Khelo India Youth Games cancel नहीं कह सकते, पोस्टपोन किया गया था, ठीक है। तो ये हम वर्ड यूज़ कर सकते हैं, पोस्टपोन पोस्टपोन किया गया था। तो Khelo India Youth गेम जो है 2021 का ये शेड्यूल जो था हरियाणा में होने वाला था, तो अभी भी आपको वहाँ पर हरियाणा में ही देखने को मिल रहा है। तो 2020 का एडिशन जो है वो कहाँ पे हुआ ये आपसे पूछा जा सकता है। इस साल का तो नहीं, पिछले साल का या उससे पिछले साल का पूछा जा सकता है। तो आप प्लीज़ इसको माइंड में रखिएगा कि 2020 का एडिशन गुवाहाटी असम में हुआ। और Khelo India India youth games जो है ये पार्ट किसका है, नेशनल प्रोग्राम का पार्ट है। स्पेशली डेवलपमेंट करने के लिए यूथ का, स्पोर्ट्स में वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें Khelo India Youth गेम के तहत। तो ये अप्रूव किया गया इसको फर्स्ट टाइम कब अप्रूव किया गया, 2017 में Union कैबिनेट के द्वारा। एम क्या है कि हमने यूथ को एनकरेज करना है, स्पोर्ट्स की ओर लेके जाना है, पढ़ाई के साथ साथ खेले भी, स्पोर्ट्स भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों के लिए, ताकि उनका माइंड का डेवलप हो सके। एंड स्पोर्ट्स क्या करती है, पावर देती है थ्रू दी, अगर क्रॉस कटिंग इन्फ्लुएंस देखें, एंड होलिस्टिक डेवलपमेंट रहता है बच्चों का और यूथ का। क्लियर। तो यहाँ पे कम्युनिटी डेवलपमेंट रहता है, सोशल इंटीग्रेशन, जेंडर इक्वालिटी देखने को मिलती है, हेल्दी लाइफस्टाइल होता है and national pride and economic opportunities दी जाती है स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के द्वारा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको माइंड में रखनी है। उसके अलावा यहाँ पे बात करें स्कीम के अंडर जो है टैलेंटेड प्लेयर्स आइडेंटिफाई किए जाते हैं, फिर उनको इंटरनेशनल लेवल पर खिलाया जाता है, ठीक है। तो यानी कि इंटरनेशनल टूर्नामेंट जो है वहाँ पे अलग अलग कंट्रीज़ में होते हैं तो वहाँ पे इनको भेजा जाता है हमारी कंट्री के द्वारा। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो एनुअल फाइनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करवाया जाता है जो इन गेम्स में जीते हैं, five lakh per annum for the यहाँ पे एट ईयर्स तक। अगर Khelo India की बात करें तो प्ले फील्ड डेवलपमेंट रहता है, कम्युनिटी कोचिंग डेवलपमेंट रहेगा यहाँ पे, एंड लेवल जो रहता है state level Khelo India centres यहाँ पे सेटअप किए गए हैं। एनुअल स्पोर्ट कॉम्पिटिशन रहता है, इसके चलते टैलेंट सर्च किया जाता है, डेवलपमेंट किया जाता है बच्चों का। साथ ही साथ यूटिलाइज़ किया जाता है creation upgradation of the sports infrastructure. यहाँ पे स्पोर्ट प्रोवाइड करवाई जाती है specially national and regional state sports academies को। फिजिकल फिटनेस यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसके चलते स्कूल्स में जैसे पीटी लेक्चर्स रहते हैं ना बच्चों के, तो उसमें गेम्स वगैरह खिलाई जाती है। स्पोर्ट्स फॉर वुमेन यहाँ पे मेन फोकस किया गया है स्पोर्ट्स फॉर वुमेन के, के लिए। Promotion sports among people with the disabilities, जो डिसेबिलिटी है जिन लोगों में डिसेबिलिटी के शिकार रहते हैं तो उनमें कोई कमी नहीं है, ठीक है। तो भगवान ने कोई ना कोई उनमें जो है एक ऐसी पावर दे रखी होती है कि उनको हम यहाँ पे रिकॉग्नाइज़ कर सकें, क्लियर। तो उनको भी हम लोगों ने इस, इसका पार्ट बनाना है Khelo India का, ठीक है। जैसे पैरा ओलंपिक्स रहते हैं उनमें भी कई अच्छे अच्छे जो मेडल या गोल्ड मेडल लाए गए इनके द्वारा, हमारी जो यहाँ पे एथलीट्स हैं उनके द्वारा। Sports for peace and development and promotion of rural indigenous tribal games, ठीक है। तो ये इसके मोटिव है Khelo India Youth Games के। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं गतका जो रिकॉग्नाइज यहाँ पे अभी ऐड किया गया है। तो गतका जो है ओरिजिनेट कौन सी स्टेट से होता है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये पंजाब स्टेट से ओरिजिनेट होता है एंड ट्रेडिशनल फाइटिंग स्टाइल है ये निहंग सिख वॉरियर्स का, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे सेल्फ डिफेंस की बात की जाती है एज वेल एज ये स्पोर्ट भी है, ठीक है। तो गतका जो है बिलीव किया जाता है कि इसका ओरिजिनेट किसके द्वारा किया गया, सिक्स्थ गुरु जो थे श्री गुरु हरगोबिंद सिंह जी, उनके द्वारा कृपान को अडॉप्ट किया गया सेल्फ डिफेंस के लिए ड्यूरिंग दी मुगल एरा। उसके अलावा बात करें कि गुरुद्वारास में अगर देखें अर्लियर, ठीक है, नागर नगर कीर्तन एंड अखाड़ास में इसको यूज़ किया जाता है, but now in fine presence in the sport category में इसको रख दिया गया है after the formation of the Gatka federation of India in two thousand eight. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके बाद हम बात करते हैं क्लैरी पैटू की। क्लैरी पैटू जो है ये एक तरह का मार्शल आर्ट है, तो यहाँ पे सिंपली इसको कैलारी बोला जाता है और ये इंडियन मार्शल आर्ट की कैटेगरी में आता है और ओरिजिनेट हुआ मॉडर्न डे केरला में, यानी कि ये केरला से आपको ये मार्शल आर्ट देखने को मिलता है। क्लैरी पैटू जो है ये मार्शल आर्टिस्ट के द्वारा रिकॉर्ड किया गया due to long standing history रही इसकी with the Indian martial art. माना जाता है कि ये काफ़ी ज़्यादा ओल्डेस्ट सर्वाइविंग मार्शल आर्ट है हमारी कंट्री का और इसको कंसीडर किया गया है as a older martial art still in existence, क्योंकि अभी भी ये एग्जिस्टेंस में है। और जो ओरिजिने ओरिजिन हुआ इसका मार्शल आर्ट्स का, तो ये थर्ड सेंचुरी बीसीई में इसका ओरिजिनेट हुआ। और इसके अलावा इस मार्शल आर्ट की बात करें तो इसको प्रैक्टिस किया जाता है और बोला जाता है कैलारी बोला जाता है। अ, मलयालम, मलयालम वर्ड इसको, यानी कि मलयालम वर्ड की अगर बात करें तो जिम्नाजियम बोला गया है इसको। Clear. Kalari literally means threshing floor है और बैटल फील्ड है। तो वर्ड कैलारी फर्स्ट अपेयर किया गया तमिल संगम लिटरेचर में और डिस्क्राइब करता है both battle field and combat arena. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। कई बार मैचअप के लिए भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है मलखम। मलखम एक ट्रेडिशनल स्पोर्ट है जो ओरिजिनेट हुआ, हुआ हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट में और ये जिमनास्ट जिमनास्टिक का एक पार्ट है और परफॉर्म किया जाता है इसको एरियल योगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं खंबा टाइप होता है, उसके ऊपर यहाँ पे एज अ योग पोजीशन में जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक में। क्लियर। तो योग पोजीशन में यहाँ पे चीज़ें रहती हैं। तो stationary hanging wooden pole and cane and rope. Name जो है मलखम ये ड्राइव हुआ है टर्म मल से, meaning wrestler and kham means pole. Clear. तो लिटरली मीनिंग जो है रेसलिंग पोल का टर्म रेफर किया गया है traditional trading implement use by wrestler. तो मध्य प्रदेश महाराष्ट्र में इसको यूज़ किया जाता है मलखम को। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं थंगटा। थंगटा कई बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो थंगटा जो है ये मणिपुर से निकल के आता है, एक मार्शल आर्ट है ये भी। तो Hiyang Lailong it is a Indian martial art. Thangta को ह्यूंग लैंगोंग भी बोला जाता है, तो ये मणिपुर से है। तो ये मैताई लैंग्वेज है थंगटा और Huyen means war while Lailong means Lailong can mean net. Okay, तो नॉलेज और आर्ट के बारे में यहाँ पे बात की जाती है, तो ये भी सेल्फ डिफेंस का ही पार्ट है। तो ह्यूंग लैंगोंग कंसिस्ट करता है टू मेन कंपोनेंट्स। थंगटा का मतलब रहता है आर्म्ड कॉम्बैट, सेरित सरक मतलब un unarmed fighting. Prime primary अगर वेपन्स की बात करें ऑफ ह्यून लैंगोंग, तो यहाँ पे तलवार आपको देखने को मिलती है, जिसको स्वॉर्ड बोलते हैं, एंड ता यानी कि स्पेयर। ठीक है, जैसे ये आप देख सकते हैं इस पिक्चर में ये तलवार है और इसको स्पेयर यानी कि बचाव के लिए जो है स्पेयर यूज़ किया जाता है। और अदर वेपन भी इसमें इंक्लूडेड है जैसे axe and shield. Okay, I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि लास्ट ईयर जो हुए Khelo India Youth Games में तो कौन सी स्टेट टॉप पे रही, तो वो रही महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के द्वारा टोटल 256 यहाँ पे मेडल्स जीते गए, 78 गोल्ड, 77 सिल्वर एंड 101 ब्रॉन्ज। उसके बाद हरियाणा जो है सेकंड यहाँ पे रही, 200 मेडल्स जीते गए, उसमें 68 गोल्ड, 60 सिल्वर एंड 72 ब्रॉन्ज। उसके बाद दिल्ली, टोटल दिल्ली के द्वारा 122 मेडल्स जीते गए, जिसमें 39 गोल्ड रहे, 36 सिल्वर एंड 22 ब्रॉन्ज। तो ये टॉप थ्री स्टेट्स हैं जिनके द्वारा टॉप किया जा रहा है, ठीक है, रेगुलरली एवरी ईयर। तो महाराष्ट्र तो है अपनी पोजीशन बरकरार रखे हुए हैं। इस बार देखते हैं कि कौन सी स्टेट जो है वो टॉप करती है। अगर Khelo India Youth Games की बात करें यहाँ पे तो 2020 में टॉर्च लाइटर कौन रही, ये इंपॉर्टेंट है, वो है हिमा दास। तो अब की बार कौन रहने वाली है तो ये आप पता कीजिएगा, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर दीजिए। तो ऑफिशियली ओपन किया गया था उस time Sarbananda Sonowal as a chief minister थे असम के, क्योंकि असम में हुए ये। और किरण रिजिजू उस टाइम जो थे स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे, यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर, क्लियर। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। टोटल टीम्स जो थी पार्टिसिपेट किया गया 37 टीम्स के द्वारा, क्लियर है इतना। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा देखिए टोटल ट्वेंटी स्पोर्ट्स जो हैं Khelo India Youth Games में वो कौन कौन से हैं। आर्चरी है, साइकिलिंग है, कबड्डी है, टेबल टेनिस है, एथलेटिक्स है, फुटबॉल, खो खो है, टेनिस, ये ट्वेंटी ट्वेंटी का है, ठीक है। तो अब जो होने वाले हैं तो उसमें थंगटा भी है, मलखम है, ठीक है, गतका है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं न्यू स्पोर्ट्स इवेंट जो है यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। तो पूछा जा सकता है आपसे कि कौन से स्पोर्ट्स जो हैं अभी रिसेंटली इंक्लूड किए गए हैं Khelo India Youth Games में। बात करते हैं हरियाणा के बारे में। हरियाणा जो है यहाँ पे इसको पंजाब स्टेट बाउंड्री टच करती है, हिमाचल प्रदेश है, साथ में उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, क्लियर। तो उसके अलावा बात करें यहाँ पे इसकी कैपिटल चंडीगढ़ है, लार्जेस्ट सिटी फरीदाबाद है। स्मार्ट सिटीज़ की अगर बात करें वो केरला, फरीदाबाद। टोटल डिस्ट्रिक्ट 22 है। आज के टाइम में हरियाणा के गवर्नर है Bandaru Dattatreya, okay. Chief minister है मनोहर लाल खट्टर हैं, डिप्टी चीफ मिनिस्टर है दुष्यंत चौटाला, क्लियर है इतना। तो लेजिस्लेचर की बात करें तो यूनिकैमरलिज्म है, 90 सीट्स है। पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बात करें तो राज्यसभा की 5 हैं, लोकसभा की 10 सीट्स हैं। एरिया के हिसाब से हरियाणा का रैंक 21 है, पॉपुलेशन के हिसाब से हरियाणा का रैंक जो है एटीन्थ है। तो मोस्टली यहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती है वो हरियाणवी बोली जाती है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था एग्जाम्स के लिए, वन डे एग्जाम्स के लिए एंड प्रीलिम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टेलीग्राम आप यूज़ यूज़ कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ज्वाइन करें टेलीग्राम को और इस इस लेक्चर की पीडीएफ आप वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। Instagram पे भी आप फॉलो करें। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video. जय हिंद।